Hello friends, welcome to my YouTube channel Magical think पर। आज की इस वीडियो में हम उत्तराखंड सहायक कृषि अधिकारी असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। यह हमारा थर्ड पार्ट है। सेकंड पार्ट और फर्स्ट पार्ट पर ऑलरेडी वीडियो बन चुकी है। अगर आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो को देखने के बाद वह वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना। स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चनों को। क्वेश्चन नंबर 51, एशिया का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झारखंड में। क्वेश्चन नंबर 52, किस फसल की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कपास। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। क्वेश्चन नंबर 53, पौधों में जिंक का मुख्य कार्य क्या है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ट्रिप्टोफान के निर्माण हेतु आवश्यक। क्वेश्चन नंबर 54, उत्तराखंड की प्राचीनतम प्रजाति कौन सी है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोल। कोल ही उत्तराखंड की प्राचीनतम प्रजाति है। क्वेश्चन नंबर 55, गांठ गोभी हेतु किस तरह की मृदा की आवश्यकता है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दोमट। क्वेश्चन नंबर 56, यदि माह का ग्यारहवां दिन शनिवार है तो निम्नलिखित में से कौन सा दिन माह में पाँच बार पड़ेगा? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बुधवार। क्वेश्चन नंबर 57, गन्ने का सबसे अधिक हानिकारक रोग है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लाल सड़न। क्वेश्चन नंबर 58, रत्ना एक प्रजाति है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चावल। क्वेश्चन नंबर 59, निम्न में से किस देश में विक्टोरिया झील स्थित है? तो इस क्वेश्चन के दो आंसर है हमारे, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी, युगांडा और तंजानिया। यह हमारी अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। क्वेश्चन नंबर 60, कुमाऊं के पहले आयुक्त कौन थे? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B, E Gardiner. Question number 61, Jamunapari नस्ल है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बकरी की। क्वेश्चन नंबर 63, मुर्रा किसकी प्रजाति है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भैंस की। क्वेश्चन नंबर 64, स्तन ग्रंथियों से निकलने वाला प्रथम द्रव्य कहलाता है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A, colostrum. Question number 65, Uttarakhand का लोकगीत कौन सा है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। न्योली, छपेली, चैती हमारा उत्तराखंड के लोकगीत है।
Question number sixty six, Bharat में सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D Raniganj. Question number sixty seven, चावल की प्रथम बौनी किस्म जो भारत में विकसित हुई। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A Jaya. Question number sixty eight, छः किमी चलने के बाद मैं दायां मुड़ा एवं दो किमी की दूरी तय की, तब बाएं मुड़कर दस किमी की दूरी तय की। अंत में उत्तर की ओर चल रहा था। मैंने मेरी यात्रा किस दिशा से शुरू की? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तर, उत्तर दिशा से मेरी यात्रा शुरू हुई। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, विषम युग्मजी पादप का समयुग्मजी अप्रभावी जनक के साथ संकरण कहलाता है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी परीक्षार्थ संकरण। Question number seventy one, Uttarakhand की विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी दो। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, पौधों में रोग प्रतिरोधक बनाया जा सकता है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी काल्चिसिन द्वारा। Question number seventy three, A B का भाई है, बी सी की पत्नी है, सी डी का पुत्र है, डी ई की पत्नी है, ई बी का कौन है? तो आपने बताना है कि ई बी का क्या है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ससुर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, चक्रवर्तीय क्षेत्रों में छत की बनावट कैसी होनी चाहिए? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पिरामिड आकार। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, शुद्ध वंशक्रम वरण द्वारा कौन सी फसलों का नस्ल शुद्धिकरण किया जाता है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट है option number A. Question number seventy seven, Kalsi अभिलेख उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी देहरादून में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन भैंस का देसी नस्ल है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D. Question number seventy nine, Bharat के किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D Uttar Pradesh. Question number eighty one, Uttarakhand के एकमात्र भारत रत्न कौन है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A Pandit Govind Ballabh Pant. Question number eighty two, निम्नलिखित में से किसको हरी खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ऊंचा। क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री, कौन सी नदी पुरोला घाटी के लिए वरदान है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कमल नदी।
क्वेश्चन नंबर 84, मारमा गांव बंदरगाह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A Goa. Question number 85, ICAR के निर्माण का वर्ष है। तो जो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1929। आज की वीडियो यहीं पे होती है समाप्त। फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।